Hello everyone, welcome to careersinfo dot in. This is Ritu Pandey. स्वागत करती हूँ आपका करियर इन्फो में। और यहाँ पर RPSC Recruitment आई हुई है जो कि संस्कृत सब्जेक्ट से है और सारा कुछ देखेंगे इसमें कि कैसे अप्लाई करना है, इसकी वेबसाइट पे कैसे जाना है। तो यहाँ पे मैंने डाउनलोड कर ली है इसकी नोटिफिकेशन, जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो, और ये संस्कृत सब्जेक्ट से है क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स जो हैं संस्कृत सब्जेक्ट के लिए हैं और उनकी जो है रिक्रूटमेंट बहुत देर से आती है, तो उन्होंने उनके लिए काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। तो यहाँ पर देखिए, ये जो रिक्रूटमेंट का नोटिफिकेशन आई है ये सात जून को आ गई थी और विज्ञापन संख्या ये है और ये राजस्थान लोक सेवा आयोग अजमेर से वैकेंसीज आई हुई हैं संस्कृत शिक्षा के लिए, आप देख सकते हैं, जिसमें प्रधानाध्यापक प्रवेशिका विद्यालय की वैकेंसीज हैं। तो यहाँ पे आयोग द्वारा संस्कृत शिक्षा विभाग के लिए राजस्थान संस्कृत शिक्षा राज्य एवं अधीनस्थ सेवा नियम 2015 के अंतर्गत प्रधानाध्यापक प्रवेशिका विद्यालय यानी कि हेड मास्टर और प्रवेशिका स्कूल के लिए टोटल 83 पोस्ट के लिए वैकेंसीज आई हुई हैं, जिनको ऑनलाइन आपको आवेदन करना होगा, ऑनलाइन आपको अप्लाई करना होगा। और पद जो है वो स्थायी भी हैं और अस्थायी भी हैं तथा विभाग से प्राप्त कुल रिक्त पदों की संख्या पदों की संख्या में कमी वृद्धि की जा सकती है, उनमें आरक्षित पदों की संख्या निम्न अनुसार है। तो यहाँ पे देखिए, ये आरक्षित अनु आरक्षण का भी यहाँ पे सारा कुछ दिया हुआ है, तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे इसे चेक कर सकते हैं। और नीचे भी ये देखिए नोटिफिकेशंस आए हुए हैं, एक एक अपने अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं। ई डब्ल्यू एस का है, हॉरिजॉन्टल है, ये सारी चीज़ें हैं। नेक्स्ट यहाँ पे शैक्षिक योग्यता की अगर बात करें तो second class in Sanskrit, bachelor's degree, science arts group होना चाहिए, जिसमें हैविंग मिनिमम आपके 48% मार्क्स होना चाहिए। शिक्षा शास्त्री या डिग्री या diploma in education recognise by National Council for Teaching Education में आपका, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे फाइव ईयर का आपका टीचिंग एक्सपीरियंस होना चाहिए किसी भी स्कूल में। उसके अलावा सेकंड नंबर में working knowledge of Hindi written in Devanagari script, आपको देवनागरी आनी चाहिए लिखने। नॉलेज ऑफ राजस्थानी कल्चर, ठीक है, आपको राजस्थान की कल्चर की नॉलेज होनी चाहिए। यहाँ पे आवश्यक नोट में दिया हुआ है कि उक्त पद की अपेक्षित शैक्षणिक अर्हता के अंतिम वर्ष में सम्मिलित हुआ हो या सम्मिलित होने वाला हो व्यक्ति, वो भी इसमें आवेदन कर सकते हैं। यानी कि जो लास्ट ईयर में है, अगर जो इसमें क्वालिफिकेशन मांगी गई है बैचलर डिग्री, उसमें अगर लास्ट ईयर में आप हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें जो है आयोग द्वारा आयोजित लिखित परीक्षा से पूर्व शैक्षिक योग्यता का निर्धारित अनुभव अर्जित करने का सबूत देना होगा। यानी कि जो लिखित परीक्षा होगी उसके पहले तक आपका जो है रिज़ल्ट आया होगा, आपने मतलब एग्ज़ाम दिया हुआ है, तो ये आपके पास साक्षात होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे जो है उक्त पाँच वर्ष का अध्ययन अनुभव होना चाहिए राज्य के विद्यालयों में, निजी विद्यालयों में या केंद्रीय विद्यालयों में अर्जित होने की स्थिति में संबंधित नियंत्रण अधिकारी जो जिला शिक्षा अधिकारी स्तर के अधिकारी से कम ना हो से प्रति हस्ताक्षरित होना आवश्यक है, यानी आपका जो है अटेस्टेड होना चाहिए आपका जिला अधिकारी से। नेक्स्ट यहाँ पे ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने B B S T C की योग्यता के साथ पाँच वर्ष का अध्यापन किया हो, उनके पास अनुभव हो और उसके पश्चात शिक्षा में डिग्री या डिप्लोमा हो तो वो लोग भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे विज्ञापनों में पदों हेतु विभिन्न वर्गों, अन्य विशिष्ट श्रेणियों हेतु आयु सीमा के बारे में भी यहाँ पे दिया हुआ है। तो राजस्थान राज्य के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग एवं आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के लिए जो है पाँच वर्ष की यहाँ पे जो पाँच वर्ष की छूट दी हुई है एज लिमिटेशन में। उसके अलावा सामान्य वर्ग की महिला के लिए भी पाँच वर्ष के लिए है। राजस्थान राज्य के अनुसूचित जाति के लिए भी यहाँ पे दस वर्ष की छूट है। और उसके अलावा ये आप देख लीजिएगा डिटेल में। यहाँ पे देखिए जो है पे मैट्रिक्स दी हुई है कि pay matrix level L L fourteen जो कि राज्य सरकार के नियमानुसार परिवीक्ष परिवीक्षा काल में नियम मासिक वेतन यानी फिक्स पे होगी यहाँ पे। और आयु सीमा यहाँ पे एक एक जुलाई 2022 से काउंट की जाएगी, जिसमें न्यूनतम आयु 21 वर्ष है और अधिकतम आयु 40 वर्ष है, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पे बहुत सारे क्राइटेरिया दिए हुए हैं जिसमें छूट आपको मिल सकती है, तो ये अपने अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं कि क्या है, किस तरीके से आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, आप एलिजिबल हैं या नहीं, ठीक है। तो नोटिफिकेशन मैंने आपको बता दी है पूरी। यहाँ पे चयन की प्रक्रिया किस तरीके से होगी ये मैं आपको बता देती हूँ कि अभ्यर्थियों का चयन प्रतियोगी परीक्षा यानी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम होगा और ऑनलाइन ऑफलाइन ये परीक्षा हो सकती है जो कि वस्तुनिष्ठ रूप से की जाएगी, यानी कि सभी प्रश्न जो है ऑब्जेक्टिव टाइप के होंगे। परीक्षा का विवरण पाठ्यक्रम आयोग की वेबसाइट पर शीघ्र ही जारी कर दिया जाएगा और परीक्षा व तिथि के संबंध में भी यथास्थान सूचित कर, यथा समय सूचित कर दिया जाएगा आपको। तो यहाँ पे देखिए आवेदन करने की जो डेट है वो चौदह जून से शुरू होगी और दिनांक तेरह जुलाई जो है उसकी ये लास्ट डेट है, उसकी बारह बजे से पहले आपको अप्लाई कर लेना होगा। तो इतनी देर तक वेट करने की क्या ज़रूरत है, अगर चौदह तारीख से शुरू हो रहा है तो आप स्टार्टिंग में ही अप्लाई कर लीजिए, ज़्यादा अच्छा रहेगा। उसके बाद यहाँ पे ये वेबसाइट वगैरह दी हुई है, आप ये देख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा आपको कोई भी अगर इंफॉर्मेशन रह जाती नहीं समझ में आया तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिए। तो चलिए इसकी वेबसाइट भी मैं आपको एक बार बता देती हूँ कहाँ से आप नोटिफिकेशन डाउनलोड करेंगे और वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मैं आपको वेबसाइट की लिंक दे दूँगी जिसके थ्रू आप इजीली वेबसाइट पे जा सकते हैं, ठीक है। तो चलिए पहले वेबसाइट भी देख लेते हैं।
तो ये देखिए, ये वेबसाइट है राजस्थान लोक सेवा आयोग से वैकेंसी आई हुई है संस्कृत सब्जेक्ट में। तो ये काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है संस्कृत के सब्जेक्ट वालों के लिए, क्योंकि बहुत देर देर से आती है यहाँ पे रिक्रूटमेंट। तो ये जो है देखिए, जो आप इसमें पहले आएंगे तो ये एक मिनट वेबसाइट में आपको बता दूँ, R P S C dot Rajasthan dot gov dot in advertisements करके आप जब जाएंगे तो इसमें आपको फर्स्ट वाला ही जो ये सेक्शन है, इसमें आप जब यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, सारा कुछ आपको डिटेल पता चल जाएगा कैसे अप्लाई करना है, क्या है। तो आप इस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। होप आपको सारा कुछ समझ में आ गया होगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिए। Thank you so much.